आशुतो शिश शांक शेखरी चंद्रे मौली चिदंबरा कोटी कोटी प्रणाम शंभू कोटी नमन दिगंबरा जै भोलेनाथ आप सभी पर भोलेनाथ और माता पारवती की कृपा बनी रहे आज की इस वीडियो में आप सुनेगे सुम्बार वृत की कथा शिव चालीसा और भगवान शिव की आरती इसलिए अगर आपको आज की ये कथा अच्छी लगती है तो प्लीस वीडियो को लाइक करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा ताकि इसी तरह की कथाएं आप हमेशा सुनते रहें पौरानिक कथा के अनुसार प्राचीन समय की बात है एक गाउं में एक साहुकार रहा करता था साहुकार धनी था उसके पास अथा धन दौलत थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी साहुकार भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए सोमवार को वरत रखा करता था और वरत के दौरान वे विधी पूर्वक भगवान शिव और देवी पारवती की पूजा और शाम को प्रदोश काल के समय शिवलिंग पर दीपक भी चलाता था साहुकार की भक्ती और पूजा अर्चना को देखकर एक दिन माता पार्वती ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु ये साहुकार तो आपका परम भक्त है हर सोमवार को विधी विधान से आपकी पूजा करता है मुझे लगता है कि आपको उसकी मनुकामना अवश्य ही पूर्ण करनी चाहिए तब भगवान शिव ने दिवि पार्वती की बात सुनकर कहा कि हे गौरी ये संसार एक कर्म क्षेत्र है जैसे एक किसान अपने खेत में बीच बोता है तो कुछ समय बाद उसे पेड़ मिलता है ठीक उसी तरह इस संसार में आदमी जैसा भी कर्म करता है तो उसे उसका फल भी वैसा ही मिलता है लेकिन माता पार्वती ने भोले भंडारी से दुबारा अग रह किया और कहा हेनात फिर भी आप इसकी मनुकामनों को पूर्ण कर दीजिए क्योंकि ये आपका परम भक्त है और अगर आप ही अपने भक्तों की इच्छा को पूर्ण नहीं करेंगे तो फिर भला भक्त आपकी पूजा आराधन क्यों करेंगे माता पारवदी के इतना आगरह करने पर भगवान शिव ने कहा देवी ये धनवान सहुकार है और इसका कोई भी पूत्र नहीं है इसलिए ये सदव चिंतित रहता है हलंकि इसके भाग कि में किसी संतान का योग नहीं है परंतु आपके आगरह करने पर मैं इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूं लेकिन इसका पुत्र केवल बारह साल तक ही जीवित रहेगा मैं इसे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता हूं फिर एक रात भगवान शिव ने साहुकार को स्वप्न में दर्शन दिये और कहा कि उसे जल्दी ही पुत्र की प्राप्ति होगी लेकिन उसका पुत्र दीर घायू नहीं बल्कि केवल बारह वश्ट तक ही जीवित रह पाएगा ये बात सुनकर साहुकार ना तो प्रसन हुआ और ना ही ज़्यादा दुखी हुआ स्वप्न में सब कुछ जानने के बाद भी साहुकार ने पूजा अर्चन जारी रखी और कुछ दिनों बाद साहुकार की पत्नी गर्भवती हो गई और उसने एक सुन्दर बालक को जनम दिया बालक के जनम से घर पर हर्शोलास का महौल था लेकिन साहुकार खुश नहीं था क्योंकि उसे पता था कि उसके बालक का जीवन केवल 12 वर्ष तक कही है और उसने किसी को भी ये बात नहीं बताई थी जब वह बालक 11 वर्ष का हुआ तो साहुकार की पत्नी ने बालक के विवा की बात साहुकार से कही लेकिन साहुकार ने इस बात से इंकार कर दिया और उसे शिक्षा के लिए काशी भेज दिया साहुकार ने बालक के मामा को बुलाया और पैसे देकर उन्हें बालक के साथ काशी जाने का आदेश दिया साहुकार ने मामा भांजे से कहा कि वह काशी जाते समय रास्ते में यग्य कराते हुए और ब्रहमनों को भोजन कराते हुए जाएं दोनों मामा भांजे ने ऐसा ही किया काशी जाते समय जिस रास्ते से मामा भांजे गुजर रहे थे उसका राजा अपनी पुत्री का विवहाँ एक ऐसे राजकुमार से करवा रहा था जो काना था उधर दूले का पिता इस बात से चिंति था कि अगर दुलहन पक्ष को पता चल गया तो राजकुमारी विवाह के लिए मना कर देगी इसलिए उसने जब साहुकार के पुत्र को देखा तो उसने सोचा कि मैं अपने बालक के स्थान पर तोरण के समय इस बालक को बिठा दूँगा और दुलहन के पक्षवालों को पता भी नहीं चलेगा दुलहे के पिता ने साहुकार के पुत्र को इस बात के लिए तयार किया और वह बालक तयार हो गया इस तरह उस बालक ने दुलहे के कपड़े पहन लिए और घोड़ी पर चड़कर तोरण की रस्म को पूरा किया तोरण के बाद जब फेरों की बारी आई तो दुलहे के पिता ने फिर साहुकार के पुत्र से अनुरोद किया कि वह दुलहन के साथ फेरे भी ले ले ताकि विवह संपन हो सके और ये बात छुपी रहे मामा राजी हो गए और विवह समारो भी संपन हो गया विवह संपन होने के बाद मामा भांजा काशी के लिए प्रस्थान कर गए परंतु साहुकार के पुत्र ने दुलहन के कपड़ों पर लिख दिया कि तुम्हारा विवह तो मुझसे हुआ है लेकिन तुम जिसके साथ विदा किये जाओगी वह एक आँख वाला अदमी है और मैं काशी शिक्षा ग्रहन करने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने ये बात पढ़ी तो उसने राजकुमार के साथ जाने से इंकार कर दिया और अपने पिता से कहा कि ये मेरा पती नहीं है मेरे पती शिक्षा ग्रहन करने काशी गए हुए है जब सब जगह ये बात फैल गई तो मजबूरी में दुलहे के पिता ने सारी बात सच-सच बता दी और दुलहन के पिता ने फिर बेटी को भीजने से इंकार कर दिया इधर मामा भांजे दोनों काशी पहुँच गए और बालक शिक्षा ग्रहन करने लगा तब मामा ने यग्गी करना शुरू कर दिया जब साहुकार का पुत्र बारह वर्ष का हुआ तब एक दिन उसने अपने मामा से कहा कि उसकी तब्य ठीक नहीं है और वह सोने के लिए अंदर जा रहा है साहुकार का पुत्र अंदर सोने के लिए कमरे में गया तो उसकी मृत्ती हो गई थोड़ी देर के बाद जब मामा अंदर पहुँचे तो उन्हाने बालक को मृत अवस्था में देखा और बहुत दुखी हुए परन्तु वह रो नहीं सकते थे वरना उनका यग्य अधूरा रह जाता इसलिए मामा वापस आकर यग्य करने लगे और यग्य पूरा करने के बाद और ब्रहामनों को भोजन कराने के बाद मामा अपने मृत भांजे को देखकर विलाप करने लगे ठीक उसी समय उसी मार्ग से भगवान शिव और देवी पार्वती जी जा रहे थे मता पार्वती ने किसी के रोने की करुन आवाज सुनी तो भगवान शिव से कहने लगी कि हे प्रभू कोई मनुश्य रो रहा है चलिए उसके दुख को दूर करते हैं तब भगवान शिव और देवी पार्वती मामा के पास गए और उन्होंने जब मृत बालक को देखा तो हेरान रह गए क्योंकि वह भगवान शिव के आशिरवात से जन्मा साहुकार का पुत्र था माता पार्वती ने कहा हे नात ये तो साहुकार का पुत्र है जिसे आपने केवल बारवर्ष तक ही जीवन जीने का वर्दान दिया था इसलिए आज 12 वर्ष की आयू पूरी होने पर वे मृत्ति लोग को चला गया देवी पारवती ने मृत्त बालक को देखा तो उन्हें दया आ गई और भगवान शिव से हाथ जोड़ कर कहने लगी हे प्रभु आप बस एक बार इस बालक को जीवनदान दे दिजिए वर्ना इसके माता पिता जीते जी मर जाएंगे माता पारवती के कई बार आग रह करने पर भगवान शिव ने उनकी बात मान ली और उस बालक को जीवनदान दे दिया साहुकार का पुत्र जीवित हो गया और मामा भांजे अपने घर की और प्रस्थान कर गए रास्ते में साहुकार का पुत्र उसी शहर से गुजरा जहां उसका विवाह हुआ था दुल्हन के पिता ने बालक को पहचान लिया और मामा भांजे को लेकर महल में आ गए फिर दुलन के पिता ने एक समारह किया और अपनी पुत्री को धूम धाम से साहुकार के पुत्र के साथ भेज दिया उधर जब साहुकार का बालक अपनी पत्नी के साथ घर पहुँचा तो उसके माता पिता अंदर कमरे में बंधो कर बैठे वे थे वो सोच रहे थे कि अगर उनका पुत्र सही सलामत वापस नहीं लोटा तो वो भूख प्यास से अपनी जान दे देंगे तब ही बालक के मामा ने कमरे के बाहर आकर उन्हीं बताया कि उनका पुत्र जीवित और विवाह करके वापस आ गया है सहुकार ने बालक को जीवित देखा तो खुशी से उसका स्वागत किया और सहुकार का परिवार इस प्रकार खुशी-खुशी जीवन बिताने लगा ये सब भगवान शिव की करपा और सुमवार व्रत का ही प्रभाव था कि सहुकार का पुत्र अलपायू होने के बाद भी दिरगायू को प्राप्थ हुआ इस प्रकार जो भी भक्त सचे मन से भगवान शिव की पूजा करके आज के दिन इस कथा को पढ़ता है अत्वा सुनता है और दूसरों को सुनाता है भगवान शिव उनके सभी दुख दूर करते हैं उनकी सभी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं अब सुने शिव चालिसा दोहा जै गणेश गिर्जा सुवन मंगल मूल सुजान कहत अयोत्या दास तुम देहु अभै वर्दान जै गिर्जा पति दीन दयाला सदाकरत संतन प्रतिपाला भाल चंद्र मा सोहत नीके कानन कुंडल नाग फनीके अंग गौर शिर गंग बहाए मुंड माल तनक्षार लगाए वस्त्र खाल बाघंबर सोहे छवी को देखी नाग मन मुहे मैं ना मातु की हवे दुलारी बाम अंग सोहत छवी न्यारी करत रेशूल सोहत छवी भारी करत सदा शत्रुन छैकारी नंदी गणेश सोहत है कैसे सागर मध्य कमल है जैसे कार्तिक शाम और गणुराओ या छवी को कही जात नकाओ देवन जब ही जाय पुकारा तब ही दुख प्रभु आप निवारा किया उपत्रव तारक भारी देवन सब मिली तुम ही जुहारी तुरत शडानन आप पठायो लवनी मेश महमारी गिरायो आप जलंधर असुर संहारा सुयश तुम्हार विदित संसारा तुर्पुरा सुरसन युद्ध मचाई सब ही कृपा कर लीन बचाई कियात पही भगीरत भारी पूरब प्रतिग्याता सुपुरारी दानिन मह तुम समको नाही सेवक इस्तुतिकरत सदाही वेद नाम मही मातव गाई अकत अनादी भेद नहीं पाई प्रकटी उदधी मन्थन में ज्वाला जरत सुरा सुर्भै विहाला कि नहीं दया तह करी सहाई नील कंठ तब नाम कहाई पूजन रामचंद्र जब कीन हा जीत के लंक विभीशन दीन हा सहस कमल में हो रह धारी कीन है परिक्षा तब ही पुरारी एक कमल प्रभु राखे उजोई कमल नयन पूजन चह सोई कठिन भक्त देखी प्रभु शंकर भै प्रसन दिये एच्छत वर जय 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 अनंत अविनाशी करत कृपा सब के घटवासी दुस्ट सकल नित मोही सतावे ब्रहमत रहो मोही चैन न आवे त्राही त्राही में नाथ पुकारो येही अवसर मोही आन उबारो लेत्र शूल शत्रुन को मारो संकट से मोही आन उबारो मात पिता भ्राता सब होई संकट में पूछत नहीं कोई स्वामी एक है आस तुम्हारी आये हर हू मम संकट भारी धन निर्धन को देत सदा ही जो कोई चाचे सो फल पाही आस्तुति के ही विधि करे तुम्हारी क्षम हूनाथ अब चूक हमारी शंकर हो संकट के नाशन मंगल कारण विग्न विनाशन योगी यति मुनिध्यान लगावे शारद नारद शीश नवावे नमो नमो जय नमशिवाए सुर ब्रह्मा दिक पार नपाए जो यह पाठ करे मन लाई ता पर होत है शंभु सहाई रिनिया जो कोई हो अधिकारी पाठ करे सोपावन हारी पुत्र हीन कर एच्छा जोई निश्चे शिव प्रसाद तही होई पंडित त्रियोदशी को लावे ध्यान पूर्वक होम करावे त्रियोदशी वरत करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा धूप दीप नैवेत्य चढ़ावे शंकर सम्मुख पाठ सुनावे जनम जनम के पाप नसावे अंत धाम शिव पुर में पावे कहे अयोध्या दास आस तुम्हारी जानी सकल दुख हर हूँ हमारी नित नेम कर प्रात ही पाठ करो चालीश तुम मेरी मनो कामना पूर्ण करो जगदीश मगसर छठी है मंतर तू समवत चौसठ जान अस्तुति चालीशा शिव ही पूर्ण कीन कल्यान अब सुनिए भगवा शिव की आर्थी जैशिव ओमकारा स्वामी जैशिव ओमकारा ब्रह्मा वेश्नु सदाशिव अर्धांगी धारा ओम जैशिव ओमकारा एकानन चतुरानन पंचानन राजे स्वामी पंचानन राजे हनसानन गरुडासन व्रिश वाहन साजे ओम जैशिव ओमकारा दो भुज चार चतुर भुज दस भुज अतिसो है स्वामी दस भुज अतिसो है त्रे गुण रूप निरखता त्रे भुवन जन मोहे ओम जैशिव ओमकारा अक्ष माला वन माला रुंड माला धारी स्वामी रुंड माला धारी चंदन म्रिग मद सोहे बाले शशिधारी ओम जैशिव ओमकारा स्वेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे स्वामी बाघांबर अंगे सनकादिक गरुडादिक भूतादिक संगे ओम जैशिव ओमकारा करके मध्य कमंडल चक्र त्रिशोल धारी स्वामी चक्र त्रिशोल धारी सुखकारी दुखहारी सुखकारी दुखहारी जगपालनकारी ओम जैशिव ओमकारा ब्रह्मा विष्णु सदाशिव जानत अभिवेका स्वामी जानत अभिवेका प्रण वाक्षर में शोबित ये तीनों एका ओम जय शिव ओम कारा त्रिगुन स्वामी जी की आरती जो कोई नरगावे कहते शिवानन्द स्वामी रटते भुलानन्द स्वामी सुख संपति पावे अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइख करना मत धूलिएगा